करम्पल से भगवान भी नहीं बच सकते भगवान स्री किर्षन जब माता देव की और पिता वासु देव को कन्सकी कारागार से चुडाने गए तब भगवान स्री किर्षन की हुमर चोदा वर्ष कीती तबी माता देव की ने भगवान स्री किर्षन से पुचा कि आप तो इस्वर हो आप तो भगवान हो हमें चुडाने में इतनी देर क्यों लगा दी आप हमें 14 साल से पहले भी चुडा सकते थे आकिर हमें कश्ट देखते हुए चोदा वर्स हो गए हैं आप हमें इतनी देर क्यों लगा दी चुडाने में तब बगवान स्री किर्शन बोले हे माता क्या आप बूल गई हो पहले जनम में आपने मुझे चोदा साल का वनवास दिया था तबी माता देव की यह बात सुनकर आश्रे सकित हो जाती हैं और पूछती हैं कि आप यह क्या कह रहे हो तब बगवान स्री किर्शन ने कहा कि मैं पहले जनम में राम था और आपती माता केकई तब आपने मुझे चोदा साल का वनवास दिया था और माता देव की ने फिर पूचा तो फिर अभी यह सोदा कोन थी पहले तब बगवान स्री किर्शन ने कहा ति माता यह सोदा पहले जनम में माता को सल्या थी तब माता को सल्या ने आपने जब मेरे को चोदा साल का वनवास दिया तब वह मेरे से 14 साल तक अलग रही इसलिए इस जनम में वह माता और पुत्तर के 14 साल तक उन्होंने सुक देखा और आपने 14 साल तक दुख देखा इसलिए कहने का तातर पहें कि करंपल से बगवान भी नहीं बस सकते वह तो बगवान स्री किर्शन और बगवान राम थे पर बुसरी हरी विश्मु के अफ़तार थे वह भी करंपल से नहीं बस सके तो हम कोनोते हैं उनके आगे इसलिए आप से तातपरे हैं कहने का कि जो भी आप करंप करते हैं हर एक करंप सो समझ कर कीजिएगा क्योंकि हर करम का फल निशिती मलता है इसलिए आप कमेंट में जरूर लेके जय स्री किष्णा रादे रादे एसी वीडियो देखने के लिए चैनल को जरूर सब्स्राइब करें जय स्री किष्णा रादे रादे